Hello friends, welcome in our YouTube channel nursing education. तो दोस्तों एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल Nursing Education पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं यूपी एनएचएम के बारे में। दोस्तों यूपी एनएचएम का जो रिजल्ट, एएनएम और स्टाफ नर्स का जो रिजल्ट था वो आ चुका है। अभी दोस्तों जो यूपी एनएचएम के जो अंदर जो रिजल्ट आया उसके अंदर short listed, wait listed and not short listed, इसके बारे में इसका मतलब क्या है, इस वीडियो के एंड तक मेरे साथ ज़रूर बने रहना। और हाँ दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी अभी से कर लो सब्सक्राइब तथा पास में जो बेल आइकन आ रहा है उसको भी दबा लीजिए ताकि Nursing Education की जो कोई भी अपडेट आप मिस नहीं कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों इस आज का इस वीडियो को अपन शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने बात की थी शॉर्ट लिस्टेड। शॉर्ट लिस्टेड का मतलब ये है कि जिला अधिकारियों द्वारा सफल दस्तावेज सत्यापन के बाद चुने गए पद के लिए नियुक्त नियुक्ति के लिए पात्र उम्मीदवार, मतलब जो जिला अधिकारी के जो दस्तावेज के लिए चुने गए जो आ, जो कैंडिडेट थे कैंडिडेट थे उनके जो नियुक्ति के लिए पात्र जो उम्मीदवार हैं उनको उसको बोलते हैं शॉर्ट लिस्टेड। ठीक है, जो उम्मीदवार चुने गए थे। ठीक है, नेक्स्ट में हमने बताया बात की कि वेट लिस्टेड का मतलब क्या है। तो वेट लिस्टेड में यदि चुने गए उम्मीदवार के नौकरी में न जुड़ने के कारण जो पद खाली होता है, यदि राज्य आरक्षण नीति के साथ संरक्षण संरेखण में प्रतीक्षा सूची के उम्मीदवारों को पद भरने के लिए काम में लिया जाएगा। इस मामले में उम्मीदवारों को भी सफल होना होगा। मतलब वेट लिस्टेड जो मतलब जो उम्मीदवार है नौकरी नहीं लेता या पल किसी पद किसी कारण खाली होता है तो वो वेट लिस्टेड वाले कैंडिडेट उनकी जगह पद भरा जाएगा। ठीक है, अब बात कर रहे हैं कि चुने नहीं गए मतलब नो शॉर्ट लिस्टेड, तो इसका मतलब ये हुआ कि प्रतीक्षा सूची के उम्मीदवारों की तुलना में कम अंक प्राप्त करने के वाले उम्मीदवार लेकिन लेकिन कट ऑफ मार्क्स से ऊपर, मतलब जो वो कैंडिडेट जो कट ऑफ मार्क्स से ऊपर है लेकिन जो प्रतीक्षा सूची में उम्मीदवारों की तुलना में जो अंक है वो कम आए थे, उनको बोलते हैं शॉर्ट लिस्टेड। ठीक है, अब लास्ट है जो फेल्ड डी ऑप्शंस, असफल उम्मीदवारों ने कट ऑफ मार्क्स से कम अंक प्राप्त किए। जो कट ऑफ मार्क्स जो क्राइटेरिया यूपी एनएचएम में रखा था उनसे जिसने कम मार्क्स जो प्राप्त किए वो कैंडिडेट आ गई फेल्ड में, उम्मीदवारों ने कट ऑफ मार्क्स से कम अंक प्राप्त किए। अब बात करेंगे कट ऑफ मार्क्स कितनी क्या रही थी। अनारक्षित के लिए थर्टी थ्री परसेंटेज और ओबीसी कैटेगरी के लिए थर्टी परसेंटेज और एस सी एस टी के लिए चौबीस परसेंटेज। तो दोस्तों हमने बात की अभी इस वीडियो में कि यूपी एनएचएम का जो रिजल्ट आ गया है उसमें short listed, wait listed और not short listed. काफ़ी हमारे फ्रेंड्स क्वेश्चंस कर रहे थे वीडियोस में कि सर आप हमें इसका मतलब बताइए कि शॉर्ट लिस्टेड क्या है, वेट लिस्टेड क्या है और not short listed क्या है। तो दोस्तों विथ एक्सप्लेन आपको इस मैंने इस वीडियो में आपको बताया है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा।
यदि वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में बेल आइकन आ रहा है उसको भी दबा लीजिए ताकि Nursing Education की कोई भी अपडेट आप मिस नहीं कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों, आज का इस वीडियो में इतना ही काफ़ी। तब तक के लिए जय हिंद।